The night dreaming about food. I
How about that?
Hello दोस्तों, आज हम जिस मूवी की कास्टिंग करने जा रहे हैं वो एक हॉरर कॉमेडी है और उसका नाम है microwave massacre. ये कहानी है एक ऐसे किलर की जो लड़कियों को मारकर उन्हें microwave में पकाकर खा जाता था। फिल्म शुरू होती है एक पुराने microwave का दरवाजा हमें दिखता है। उसके अंदर एक औरत की खोपड़ी है जो पूरी तरीके से फुन चुकी है। एक लड़की चलते हुए आ रही होती है। कुछ लोग कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे होते हैं। Donald और उसके दोस्त बैठे होते हैं। ये तीनों इसी साइट पर काम करते हैं। इधर वही लड़की जो हमें शुरू में दिखी थी वो आती है और एक छेद में से अंदर झांक रही होती है। तभी एक लड़का आकर उसे पीछे से धक्का मारता है, जिससे उसके करण अर्जुन उसी छेद में फंस जाते हैं। Donald के दोनों दोस्त वहां अपना लंच कर रहे होते हैं। तभी Donald के दोस्त उस लड़की के सामान को देखते हैं और उसे पकड़ने के लिए दौड़ते हैं, लेकिन वो लड़की उस छेद से छूटकर बाहर निकल जाती है। इधर Donald की पत्नी, जिसका नाम है May, वो अपने कुत्ते नेपोलियन से बात कर रही होती है। उसके पास एक बहुत बड़ा microwave होता है। Donald देखता है कि उसके खाने में एक बहुत बड़ा भुना हुआ केकड़ा होता है। उसके दोस्तों का नाम Roosevelt और फील होता है। वो अपने दोस्तों को वो बड़ा सा केकड़ा देकर उनसे उनका नाश्ता लेना चाहता है, लेकिन फील और Roosevelt दोनों इसे लेने से मना कर देते हैं और Donald का मजाक उड़ाते हैं। इसके बाद वो तीनों एक बार में जाते हैं जहां पोल डांस चलते रहता है। यहाँ Donald का दोस्त सैम ही बारटेंडर होता है। Donald अपनी पत्नी May के बारे में सैम से बात कर रहा होता है। वो कहता है कि May जानती है कि मुझे उसका microwave में बनाया खाना पसंद नहीं है, फिर भी मुझे वो रोज वही खाना दे देती है। इसके बाद में Donald का घर दिखाते हैं। Donald की पत्नी May अपने घर में खुशी खुशी खाना बना रही होती है। वो Donald को साफ सफाई रखने कहती है, लेकिन Donald गुस्से में सोफा गंदा कर देता है। May Donald को खाना खाने के लिए बुलाती है। Donald बाहर से बहुत कुछ खाकर आ चुका होता है। उसके बाद May Donald को नए तरीके से खाना खिलाना चाहती है, लेकिन वो बाउल में आग लगा देती है। दोनों पति पत्नी कैंडल लाइट डिनर की तैयारी करते हैं। May Donald से पूछती है कि क्या उसको याद है कि वो आखिरी बार रोमांटिक कब हुआ था। तब Donald कहता है कि पंद्रह साल पहले अप्रैल में हुआ था, जब बाहर बारिश हो रही थी। May कहती है कि उसे आज भी कई लोग अट्रैक्टिव कहते हैं। अगले दिन जब Donald लंच कर रहा होता है तभी वो लड़की फिर से वहां आती है जिसका सामान उस छेद में फंस गया था। Roosevelt उस लड़की से बातचीत करने लगता है। वहां एक बॉडी बिल्डर होता है जिसे वो लड़की देखकर अट्रैक्ट हो रही होती है। Roosevelt उसकी बात उस लड़के से करवाता है। वहां एक कुत्ता आता है जिससे Donald अपने खाने का हिस्सा देता है। इधर Roosevelt उस लड़की को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा होता है। वो लड़की और Roosevelt एक दूसरे को किस करते हैं। Donald वापस घर जा रहा होता है। उसकी कार खाने पीने के कचरे से भरी होती है। घर जाते हुए Donald उसी बार में फिर से जाता है जहां उसका दोस्त उसे समझाता है। Donald नशे में धुत होकर घर के अंदर आता है और मे और Donald के बीच में लड़ाई होने लगती है। दोनों microwave को लेकर लड़ रहे होते हैं। इसके बाद Donald May की थाली में मुंह से पानी उगल देता है और घर के राशन को सब तरफ फैलाकर पूरे घर को गंदा कर देता है। Donald May के खाने को फेंकने वाला होता है, तभी मे Donald के सर पर पूरा खाना पलट देती है। Donald उसका गला दबाकर उसे गिरा देता है और एक धारदार हथियार से उसकी गर्दन काटकर अलग कर देता है। सुबह होती है और Donald May से अपना ब्रेकफास्ट मांगता है। वो microwave का दरवाजा खोलता है, तभी उसे अंदर मे का सिर दिखाई देता है। Donald रात को इतना पी चुका होता है कि उसे कुछ भी याद नहीं होता है। इसके बाद वो microwave को चालू कर देता है। वो Roosevelt और फील के साथ बात कर रहा होता है। वहां वो सड़ा हुआ खाना खाने वाला था, जिसे देखकर Roosevelt और फील उसे कहते हैं कि इसे खाकर तुम मर सकते हो। फिर रात में Donald May की डेड बॉडी को कई हिस्सों में काटता है और फ्रिज में रखे खाने के सभी पैकेट को कचरे के डिब्बे में डाल देता है। इसके बाद वो मे के पके हुए हिस्से को फ्रिज में भरता है। Donald क्राइम बस्टर्स नाम का एक प्रोग्राम देख रहा होता है, जहां से उसको कुछ आइडिया आने लगता है। इसके बाद Donald किचन में जाता है। वो खाने का एक पैकेट लाता है। खाने की इस पैकेट में उसकी पत्नी मे का हाथ होता है। वो इसे खाने लगता है। Donald इसके बाद मे के बाकी हिस्सों को हर रोज खाने के लिए ले जाता है, जहां Roosevelt और फील भी उसे खाने लगते हैं। उन्हें ये खाना बहुत ज्यादा पसंद आता है। Donald को इस बात का भरोसा भी नहीं हो रहा होता है। वो कहता है कि मैं अगले दिन और ले आऊंगा। इसके बाद Donald रात में कबाब बनाता है, जिसमें वो मे के हाथ को डाल देता है। वो उसी बार में जाकर चिल कर रहा होता है, तभी उसे वहां एक लड़की दिखाई देती है। सैम उसे वहां से भगा रहा होता है। Donald उस लड़की के पीछे जाता है, जहां वो लड़की Donald को इंटीमेट होने का न्योता देती है। दोनों डबल मीनिंग वाली बातें करते हैं। उसके बाद दोनों Donald के घर जाते हैं। उस लड़की को भूख लगती है और वो वहां से जाना चाहती है। तभी Donald को जोश आ जाता है और वो जोरदार तरीके से उस लड़की के साथ इंटीमेट होने लगता है। Donald तकिया लेकर उस लड़की के मुंह को दबाने लगता है, जिससे लड़की की मौत हो जाती है। इसके बाद वो लड़की की लाश को किचन में लेके जाता है। Donald कुल्हाड़ी से उसके टुकड़े टुकड़े कर देता है। अगले दिन Donald Roosevelt और फील घूमने निकलते हैं। Donald अब रोज खुश रहने लगता है। वो घर वापस आता है, जहां वो पड़ोस में दो लड़के और एक लड़की को इंटीमेट होते हुए देखता है। Donald अपने फ्रिज का दरवाजा खोलता है, जहां उसने लाश के बॉडी पार्ट को काट कर खाने के लिए रखा होता है। सुबह एक बेघर व्यक्ति कचरे में खाने की खोज कर रहा होता है, जहां से उसे एक कटा हुआ हाथ मिलता है, जिससे वो अपना पेट खुजाने लगता है। इधर Donald एक ग्रोसरी स्टोर में गया होता है, जहां वो छह फीट चौड़े कुकिंग सीट के बारे में पूछता है। वो दुकान वाला उससे वहां से भगा देता है। इधर वो उस लड़की के ऊपर क्रीम डालकर उसे काट रहा होता है। Donald शहर में घूम रहा होता है, जहाँ उसने मुर्गी जैसे कपड़े पहने हुए एक लड़की मिलती है। Donald उस लड़की से बात करने लगता है और उसे डिनर के लिए इनवाइट करता है। लड़की भी थोड़ी देर में उसकी बात मान जाती है और उसके पास डिनर पर चली जाती है। इसके बाद Donald पहली लड़की की तरह ही उस लड़की को भी मार देता है जान से। Donald अपने डॉक्टर के पास मिलने जाता है, जहाँ वो अपने डॉक्टर को बताता है कि वो पंद्रह साल बाद इंटीमेट हुआ है और वो बहुत खुश है। इधर डॉक्टर उसकी बातें नहीं सुन रहा होता और सो रहा होता है, लेकिन Donald अपने डॉक्टर से इत्मीनान से बात कर रहा होता है। वो, वो कहता है कि वो इतना खुश तो कभी नहीं हुआ इसके पहले। वो डॉक्टर को बताता है कि वो जिन लड़कियों से प्यार करता है उन्हीं को मारकर खा भी जाता है। Donald का डॉक्टर उसे मोटिवेट करता है। डॉक्टर उसकी बातों को नहीं समझ पाता और उसे बार बार वही करने को बोलता है जो उसका मन करे। Donald एक किताब पढ़ रहा होता है जिसका नाम होता है survival true story of cannibalism. Donald लाश के हिस्सों को उसी microwave में पकाता है जो May को बहुत पसंद था। उसकी तबीयत थोड़ी बिगड़ती है, लेकिन उसके बाद Donald रिलैक्स हो जाता है। वो उसी फ्रिज में लाश के सारे हिस्से को पका कर रखता है जहां May का सर रखा होता है। खाना भरते समय May का सर नीचे गिर जाता है। वो देखता है कि May का सर उसे अलग-अलग जगह पर दिखाई दे रहा है। तभी बाहर दरवाजे पर बार-बार कोई आवाज होती है। वो May की बहन होती है। Donald उसे बाहर निकालने की कोशिश करता है, लेकिन वो वहां से नहीं जाना चाहती और बार-बार पूछती है कि May कहाँ है। Donald कहता है कि May सो रही है, इसलिए आवाज मत करो। Donald May के सर को कंबल से ढककर बिस्तर में रख देता है, लेकिन May की बहन उस कमरे के अंदर घुस जाती है। वो देखती है कि ये May का सिर है। तभी Donald बाहर से एक ब्रेड लेकर आता है और उसे May की बहन के मुंह में ठूस देता है और वो दम घुटने की वजह से बेहोश हो जाती है। Donald के लिए microwave की अगली डिश वही होती है। वो मरी नहीं होती है। Donald उसे बांधकर कबर्ड में भर देता है। फिर वो एक डॉक्टर के पास जाता है जो Donald को पेसमेकर के डेली मेंटेनेंस के बारे में बताता है। Donald को वहां एक डॉक्टरी की असिस्टेंट दिखाई देती है जो बहुत ही सुंदर होती है। वो डॉक्टर को सारे टेस्ट रिपोर्ट लाकर देती है। उसके बाद डॉक्टर Donald से पूछता है कि तुम क्या कर रहे हो, कि तुम पहले से भी ज्यादा फिट हो। Donald कहता है कि मैं कुछ अलग खा रहा हूँ। तब डॉक्टर कहता है कि तुम्हारा जो मन है तुम वो खाओ। उसके बाद हम देखते हैं कि May की बहन अभी भी बंधी हुई है। वहां बाहर Donald की पड़ोसी बगीचे में पानी दे रही होती है। वो Donald को देखकर गंदे इशारे करती है। Donald अपने काम की जगह पर अपना नाश्ता कर रहा होता है। उसके साथ हमेशा की तरह Roosevelt और फील होते हैं। Donald उनके लिए लाश के उन हिस्सों को लाता है जो उसने microwave में पकाए होते हैं। फील को ये हमेशा बहुत ज्यादा पसंद आते हैं। जब Donald वापस आ रहा होता है तो उसे एक लड़की मिलती है। वो उसके साथ अंदर आकर कार में बैठ जाती है और दोनों इंटीमेट होने की इच्छा से Donald के घर में पहुंचते हैं। असल में वो लड़की एक प्रोस्टिट्यूट होती है। वो अपने कपड़े उतार कर वहां हॉल में खड़ी हो जाती है। तब वो देखती है कि Donald चाकू लेकर उसके पास आ रहा है। Donald उस प्रोस्टिट्यूट लड़की को भी जान से मार देता है और फिर किचन में जाकर उसके हिस्से करने लगता है। अगले दिन Donald वापस अपने कंस्ट्रक्शन कंपनी में गया होता है। वो काम खत्म करके वापस आ रहा होता है। फील और Roosevelt रात को बॉक्सिंग मैच देखने के लिए कहते हैं, लेकिन Donald रात को चाइना टाउन जाने की बात करता है। May की बहन अभी भी Donald के पास बंधी हुई होती है। इधर Donald आरी से पुरानी बॉडी के हिस्से काट रहा होता है। Donald के घर पर Roosevelt और फील होते हैं। वो देखते हैं Donald जमीन पर पड़ा हुआ है। फील microwave ऑन करता है और दोनों देखते हैं कि उसके अंदर बहुत सारे हाथ रखे हैं। फील अपना पेट पकड़कर वहां से भागने लगता है क्योंकि उसे समझ आ चुका था कि रोज वो जिस चीज को खा रहा है वो इंसान का मांस है। Donald मर चुका है और उसके घर के बाहर हाउस फॉर सेल लिखा हुआ है। इस सीन में हमें समझ आता है कि Donald की मौत क्यों होती है। Donald के सीने में पेसमेकर लगा होता है और Donald बार-बार microwave के पास जा रहा होता है, जिससे उसके पेसमेकर ने काम करना बंद कर दिया होता है। तभी फ्रिज का दरवाजा खुलता है और वहां हमें May का सिर दिखता है, जिसकी आंखें अचानक लाल हो जाती हैं। इसके बाद ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों, ये फिल्म 1983 में आई थी और इस फिल्म की आईएमडीबी रेटिंग है 4.2। हम उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली कहानी के साथ। धन्यवाद।